नमस्कार। श्रीमद् Valmiki Ramayan अखंड पाठ में स्वागत है आप सबका। आज का हमारा सर्ग है चतुरशीतितम सर्ग, अर्थात चौरासीवां सर्ग उत्तरकांड से। आज के सर्ग में लक्ष्मण करते हैं अश्वमेध यज्ञ का प्रस्ताव और साथ ही साथ सुनाते हैं इंद्र और वृत्रासुर की कथा, वृत्रासुर की तपस्या का वृत्तांत और किस प्रकार इंद्र ने भगवान विष्णु से उसके वध के लिए अनुरोध किया। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। तथोक्तवति रामे तु भरते च महात्मनि लक्ष्मणोऽथ शुभं वाक्यमुवाच रघुनन्दनम्। अश्वमेधो महायज्ञः पावनः सर्वपाप्मनां पावनस्तव दुर्धर्षो रोचतां रघुनन्दन। श्रूयते हि पुरावृत्तं वासवे सुमहात्मनि ब्रह्महत्यावृतः शक्रो हयमेधेन पावितः। पुरा किल महाबाहो देवासुरसमागमे वृत्रो नाम महानासीत् दैतेयो लोकसम्मतः। विस्तीर्णो योजनशतमुच्छ्रितस्त्रिगुणं ततः। अनुरागेण लोकांस्त्रीन् स्नेहात् पश्यति सर्वतः। तो श्री राम और महात्मा भरत के बीच जब बातचीत हुई और श्री राम ने निर्णय लिया कि अब वो राजसूय यज्ञ को नहीं करेंगे, तो ये सब बात लक्ष्मण भी सुन रहे थे। तो लक्ष्मण अब श्री रघुकुल नंदन से ये अनुरोध करते हैं कि हे रघुनंदन, अश्वमेध नामक महान यज्ञ समस्त पापों को दूर करने वाला परम पावन और दुष्कर है, अतः इसका अनुष्ठान आप अवश्य करें। महात्मा इंद्र के विषय में यह प्राचीन वृत्तांत सुनने में आता है कि इंद्र को जब ब्रह्म हत्या लगी थी तब वे अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान करके ही पवित्र हुए थे। तो हे महाबाहो, बहुत पहले की बात है, जब देवता और असुर परस्पर मिलकर रहते थे, उन दिनों वृत्र नाम से प्रसिद्ध एक बहुत बड़ा असुर रहता था। लोक में उसका बड़ा आदर था, नाम था। वह सौ योजन चौड़ा और तीन सौ योजन ऊंचा था। वह तीनों लोकों को आत्मीय समझकर प्यार करता था और सबको स्नेह भरी दृष्टि से देखता था।
धर्मजश्च कृतज्ञश्च बुद्ध्या च परिनिष्ठितः शशास पृथिवीं स्फीतां धर्मेण सुसमाहितः। तस्मिन् प्रशासति तदा सर्वकामदुघामहि रसवन्ति प्रसूनानि मूलानि च फलानि च। अकृष्टपच्या पृथिवी सुसम्पन्ना महात्मनः। स राज्यं तादृशं भुङ्क्ते स्फीतमद्भुतदर्शनम्। तस्य बुद्धिः समुत्पन्ना तपः कुर्यामनुत्तमम्। तपो हि परमं श्रेयः सम्मोहमितरत् सुखम्। स निक्षिप्य सुतं ज्येष्ठं पौरेषु मधुरेश्वरं तप उग्रं समातिष्ठ तापयन् सर्वदेवताः।
तो लक्ष्मण वृत्रासुर की कथा सुना रहे हैं। कहते हैं कि वृत्रासुर को धर्म का यथार्थ ज्ञान था, वह कृतज्ञ और स्थिर प्रज्ञ भी था तथा पूर्णतः सावधान रहकर धन धान्य से भरी पूरी पृथ्वी का धर्म पूर्वक शासन करता था। उसके शासन काल में पृथ्वी संपूर्ण कामनाओं को देने वाली थी। यहाँ फल, फूल और मूल सभी सरस होते थे। महात्मा वृत्रासुर के राज्य में यह भूमि बिना जोते बोए ही अन्न उत्पन्न करती थी तथा धन धान्य से भली भांति संपन्न रहती थी। इस प्रकार वह असुर समृद्धिशाली एवं अद्भुत राज्य का उपभोग करता था। एक समय की बात है कि वृत्रासुर के मन में यह विचार उत्पन्न हुआ कि मैं परम उत्तम तप करूं, क्योंकि तप ही परम कल्याण का साधन है, दूसरा सारा सुख तो मोह मात्र ही है। तो उसने अपने ज्येष्ठ पुत्र मधुरेश्वर को राजा बना पुरवासियों को सौंप दिया और संपूर्ण देवताओं को ताप देता हुआ वह कठोर तपस्या करने लगा।
तपस्तप्यति वृत्रे तु वासवः परमार्तव विष्णुं समुपसंक्रम्य वाक्यमेतत् उवाचः।
तपस्यता महाबाहो लोकाः सर्वे विनिर्जिताः। बलवान् स हि धर्मात्मा नैनं शक्ष्यामि शासितुम्। यद्यसौ तप आतिष्ठेत् भूय एव सुरेश्वर। यावल्लोका धरिष्यन्ति तावदस्य वशानुगाः। तं चैनं परमोदारम् उपेक्षसि महाबल। क्षणं हि न भवेत् वृत्रः क्रुद्धे त्वयि सुरेश्वर।
तो वृत्रासुर के तपस्या में लग जाने पर इंद्र बड़े दुखी हुए और वो दुखी होकर भगवान विष्णु के पास गए और इस प्रकार बोले, महाबाहो, तपस्या करते हुए वृत्रासुर ने समस्त लोक जीत लिए। वह धर्मात्मा असुर बलवान हो गया है, अतः अब उस पर मैं शासन नहीं कर सकता। हे सुरेश्वर, यदि वह फिर इसी तरह तपस्या करता रहा तो जब तक ये तीनों लोक रहेंगे तब तक हम सब देवताओं को उसके अधीन रहना पड़ेगा। तो महाबली देवेश्वर, उस परम उदार असुर की आप उपेक्षा कर रहे हैं, इसीलिए वह शक्तिशाली होता जा रहा है। यदि आप कुपित हो जाएं तो वह क्षण भर भी जीवित नहीं रह सकता।
यदा हि प्रीति संयोगं त्वया विष्णो समागतः तदा प्रभृति लोकानां नाथत्वम् उपलब्धवान्। स त्वं प्रसादं लोकानां कुरुष्व सुसमाहितः। त्वत्कृतेन हि सर्वं स्यात् प्रशान्तं मरुजं जगत्। इमे हि सर्वे त्वां निरीक्षन्ते दिवौकसः। वृत्रघातेन महता तेषां साह्यं कुरुष्वः। त्वया हि नित्यशः साह्यं कृतमेषां महात्मनाम्। असह्यमिदमन्येषां गतीनां गतिर्भवान्।
तो इंद्र विष्णु के पास पहुंचते हैं। वृत्रासुर बलशाली हो रहा है, वो अपने तप में इस तरह से संलग्न है कि वो इसी तरह लगा रहा तो सभी देवताओं को अपने अधीन कर लेगा, उनकी ये चिंता है। इंद्र को अपना सिंहासन डोलता नजर आया।
तो कहते हैं वो आगे कि विष्णु, जब से आपके साथ उसका प्रेम हो गया है तभी से उसने संपूर्ण लोकों का आधिपत्य प्राप्त कर लिया है। अतः आप अच्छी तरह ध्यान देकर संपूर्ण लोकों पर कृपा कीजिए। आपके रक्षा करने से ही सारा जगत शांत एवं निरोग हो सकता है। विष्णु, ये सब देवता आपकी ओर देख रहे हैं। वृत्रासुर का वध एक महान कार्य है, उसे करके आप उन देवताओं का उपकार कीजिए। प्रभु, आपने सदा ही इन महात्मा देवताओं की सहायता की है। यह असुर दूसरों के लिए अजेय है, अतः आप हम निराश्रित देवताओं के आश्रयदाता बने और इस असुर का वध कर देवताओं पर महान उपकार करें। तो इस प्रकार हम यहाँ श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के उत्तरकांड में चौरासीवां सर्ग पूरा करते हैं। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि काव्ये उत्तरकांडे चतुरशीतितमः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।